नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel firstinvestment. So दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कौन से STOCKS पे हम लोग कल ट्रेड कर सकते हैं, Nifty Bank Nifty की क्या रणनीति होनी चाहिए और किस तरीके से हम लोगों को कल काम करके चलना है। कल Expiry है, मंथली Expiry है, तो किस तरीके से हमें ट्रेड लेना है, कौन से पर्टिकुलर STOCKS पे फोकस रखें और Nifty Bank Nifty पे क्या करें। सो गाइज वो मेन सब्जेक्ट है, तो हम उसके बारे में बात करेंगे। बट सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हम सबसे पहले पांच STOCKS के बारे में बात करेंगे, एंड में हम Nifty Bank Nifty की बात करेंगे। सो गाइस आज आप लोगों ने जो मैंने आप लोगों को STOCKS दिए थे, अगर आप लोगों ने ट्रेड करा है और अगर आप लोगों को फायदा मिला है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और गाइज मैं देख रहा था और मैं आप लोगों को देख रहा था कि यहाँ पर आप लोगों ने अभी भी 500 लाइक्स पूरे नहीं कर पाए आप लोग। सो, कोई बात नहीं, जब आपके हो जाएंगे हमारी कोई भी वीडियो पे तब से मैं आप लोगों को ऑप्शन कॉल्स प्रोवाइड कराना शुरू कर दूंगा। बट तब तक हम लोग सिर्फ STOCKS पे ध्यान देते हैं। अब दोस्तों हम बात करें तो किस तरीके से हम लोगों को काम करना है कल। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि सबसे पहले पांच STOCKS में से जो पहला स्टॉक आता है वो आता है स्ट्राइड फार्मा, जिसे हम कहते हैं स्टार। अब ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक मैंने क्यों सेलेक्ट करा, उसके पीछे का रीजन क्या है, तो वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए बिल्कुल हमने यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज करा है, बिल्कुल हम लोगों ने सपोर्ट और रेजिस्टेंस के थ्रू पे आज काम करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिएगा, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक मैंने सेलेक्ट क्यों करा है कल के लिए, इसके पीछे का रीजन इसलिए ये है, आप ये देख रहे हैं अपर साइड की रेंज और एक नीचे वाला आप एक लाइन देख रहे हैं, ये दोनों लाइन के अंदर हम क्या देख रहे हैं कि ये शेयर काम कर रहा है। ये देख रहे हैं, ये शेयर इसी लाइन के अंदर काम करता है। एक बार हम ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देखते हैं, फिर हम नीचे की तरफ ब्रेक डाउन देखते हैं, बट इवेंचुअली फिर वो उसी रेंज के अंदर आ जाता है। क्लैरिफाई है आप लोगों को इतनी बात। बट हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग ये चीज देख रहे हैं कि जब से ऊपर से गिरावट आई है तो ये हमेशा क्या करता है, एक बार नीचे जाने की कोशिश करता है तो फिर बाइंग आ जाती है, फिर नीचे जाने की कोशिश करता है फिर बाइंग आ जाती है, फिर रेंज को तोड़ने की कोशिश करता है और सस्टेन भी कर लेता है, फिर अच्छी सी बाइंग आ जाती है। इतनी बात आप लोगों को समझ में आ रही है। अब हम क्या देख रहे हैं कि इस रेंज के अंदर ये बहुत ज़्यादा टाइम अब ये इन्वेस्ट कर चुका है, तो अब इवेंचुअली मुझे लग रहा है कि कल के दिन ये अपना एक ब्रेकआउट इस लेवल से दे सकता है। अभी इसकी क्लोजिंग है अराउंड 430 के आसपास, तो अगर कल ये ब्रेकआउट देता है तो एक बाइंग आ सकती है, जो कि मैं कह सकता हूं कि इस पर्टिकुलर शेयर को लेकर जा सकती है 436 से लेकर 438 तक intraday में, ठीक है। तो लेवल्स वॉच करके रखिएगा, जो भी परफेक्ट एंट्री, टारगेट और stop loss होंगे आप लोगों को firstinvestment पे प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। हमारा Telegram Channel है, आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। ये हमारा बाय के लिए है। नेक्स्ट जो आता है गाइज वो आता है टीवी टुडे।
टीवी टुडे अब देने का रीजन क्या है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ देखिएगा, ये सबसे पहले हमने एक अपर साइड की रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ करी सारे टॉप्स को टेस्ट करते हुए, ठीक है। मल्टीपल टॉप्स को टेस्ट करा, तीन पॉइंट्स हमें टॉप के मिल गए, हमने रेजिस्टेंस लाइन बना दी। एक हमें यहाँ पर थ्री या फोर पॉइंट्स मिल गए सपोर्ट लाइन की बॉटम्स की, तो हमने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दी। फिर उसके बाद हमने क्या देखा, इस वाली कैंडल ने एक ब्रेकआउट दिया, आप देख सकते हैं एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद हमें एक अच्छा सा मूवमेंट आना चाहिए था, बट मूवमेंट नहीं आया और वो दोबारा, ये देखिए ये जो रेंज है ना, इस रेंज को हम क्या कहते हैं, इस रेंज को हम कहते हैं symmetrical triangle, symmetrical triangle pattern. ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न होता है। ये क्या होता है कि जो आगे का जो पार्ट होता है वो क्या होता है, वो इवेंचुअली बहुत कम हो जाता है कि स्टॉक ट्रेड नहीं कर पाता और वो अपसाइड या डाउनसाइड ब्रेक कर देता है। तो इसने अपसाइड की तरफ ब्रेक करा क्योंकि आगे अब ज्यादा हम देख रहे थे रेंज नहीं बची थी। ब्रेकआउट देने के बाद क्या कर रहा है, ये दोबारा एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर चला गया, ठीक है। तो ये एक अच्छा हम मान के चलते हैं कि एक संकेत होता है, ये अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है कि मैंने बहुत बार देखा अपने चार्ट्स पे और ये बहुत रेयरली बनता है कि अगर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर बनता है, उसके बाद ब्रेकआउट देने के बाद दोबारा एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनता है और यहाँ से ब्रेकआउट आता है, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिलती है अपसाइड पे, ठीक है गाइस। तो अगर मुझे लगता है कि प्रोबेबली यहाँ से अब इसके अंदर की रेंज की ट्रेड करने की संभावना खत्म होती है और मुझे लगता है कि यहाँ से इसके अंदर ये ट्रेड नहीं कर पाएगा, तो अपॉर्चुनिटी लग रही है कि यहाँ से इवेंचुअली ये ब्रेक करेगा। सो जब ये ब्रेक करेगा तो यहाँ से हम अच्छे टारगेट्स एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। इसका जो प्रीवियस हाई है वो टारगेट एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, जो इसका प्रीवियस हाई है वो टारगेट एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं और stop loss हमारा बहुत रेयरली बहुत कम होगा। तो जो भी परफेक्ट एंट्री होगी आप लोगों को बता दी जाएगी। तो हम लोग थर्ड स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं जो कि आता है टाटा कॉम। आप लोगों को याद होगा कि ये मैं पहले भी दे चुका हूं और मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ये स्टॉक मैंने आप लोगों को कौन से लेवल पे प्रोवाइड कराया था। आ, ये नहीं है स्टॉक पर्टिकुलरली, एक सेकेंड वेट करिए, या TATA CONSUMER है, टाटा कम्युनिकेशन नहीं था। आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को देखिएगा, यहाँ पे एक रेंज बनी थी, ये मैंने आप लोगों को शायद दो दिन पहले अपनी दो या तीन दिन पहले मैंने अपनी आपको वीडियो पे बताया था। तो मैंने आपको एग्जैक्ट ये वाली कैंडल देख रहे हैं, ये वाली जो छोटी सी कैंडल बनी है, इस कैंडल पे मैंने आप लोगों को बाय की करने की सलाह दी थी। हमारा intraday में तो stop loss हिट हो गया था, बट इवेंचुअली क्या हुआ, आज के दिन इसने एक इस पर्टिकुलर यहाँ पर सपोर्ट था, एक अप मूव आई, एक रेंज के अंदर गया, रेंज का ब्रेकआउट दे चुका है आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर। तो कल एक दोबारा अच्छी बाइंग आ सकती है और ये अपने प्रीवियस हाई की तरफ जाने की कोशिश कर सकता है जो कि 440 का लेवल है, ठीक है। तो इस पे दोबारा बाइंग बन सकती है, तो कल हम इसे वॉच करके चलेंगे और शायद अगर ये कल इसी लेवल पे खुलता है आसपास तो हम लोग इस पे कल intraday पे एक बाइंग बना सकते हैं।
नेक्स्ट स्टॉक आता है गाइस NMDC। NMDC के पीछे का लॉजिक क्या है, क्या रीजन है, वो यहाँ पर देखिएगा। इसके पीछे का लॉजिक ही है पर्टिकुलरली आप देख सकते हैं ये पैटर्न मैंने अभी आप लोगों को प्रीवियस अभी बताया। इस पैटर्न को हमने क्या नाम दिया था, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न, ठीक है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न। इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, ऊपर गया, नीचे आया, यहीं पर ही सपोर्ट लिया, रिटेस्ट करा, सपोर्ट लिया, ऊपर गया, नीचे आया, यहीं पर ही सपोर्ट लिया और फिर ऊपर गया। ये इवेंचुअली क्या बता रहा है, ब्रेकआउट देने के बाद ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। ये देख पा रहे हैं, ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अभी प्रीवियस स्टॉक पे क्या था, एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनने के बाद हमने देखा था एक दोबारा सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा था। यहाँ क्या बन रहा है, एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है, उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, एक रेंज बन गई है। मतलब आप समझ सकते हैं ये रेयरली बनता है कि मतलब एक रेंज जो एक इतनी बढ़िया रेंज बन के आ रही थी, उसके बाद टूटने के बाद अगर वो दोबारा रेंज में चले जाता है और वहां से ब्रेकआउट आता है तो हम कह सकते हैं कि वहां से एक अच्छी खासी अप मूव आ सकती है। सो इवेंचुअली आज इसने ब्रेक करने की कोशिश करी थी, अपने हाई पे ही क्लोज करा है, तो कल मुझे लगता है कि प्रोबेबली ब्रेक कर सकता है और अच्छे लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं in the future. So please आप इसको भी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ इस पे फायदा मिल सकता है, अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लास्ट स्टॉक आता है गाइस KOTAK BANK, ठीक है। KOTAK BANK बाय करने की सलाह दी जाएगी यहाँ पर भी आप लोगों को। ये पर्टिकुलर स्टॉक ओपन हो जाए फिर मैं आप लोगों को रिकमेंड कर देता हूँ, ठीक है। या सो ये लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगा रहा है, कोई बात नहीं, हम यहाँ पर KOTAK BANK पे चले जाएंगे। या ये हमारी ग्रीन लिस्ट पे है KOTAK BANK। I think internet issue है, सो एक मिनट वेट करिए, ये आ जाएगा। गाइस ये जो पर्टिकुलर STOCKS मैंने आप लोगों को बता रखे हैं, इसमें से कुछ STOCKS मैंने अपने क्लाइंट्स को भी BTST ट्रेड ऐसा दिए है और मुझे लगता है कि ये ब्रेकआउट दे सकते हैं, तो मैंने इवेंचुअली उन लोगों को BTST ट्रेड दे दिया यूट्यूब पे डालने से पहले कि उन लोगों को थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। मैं देखिए मैं जूम और एक बार कर देता हूँ, ठीक है, मैं जूम आउट कर देता हूँ।
ये देखिए गाइस, अब मैंने जब ये जूम आउट करा तो यहाँ पर आप लोगों को पता चल रहा था कि ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अपर साइड पे first time, second time, multiple times हम देख रहे थे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, वो हम कह सकते थे अराउंड ऑलमोस्ट 15 दिन, मतलब ऑलमोस्ट 2 वीक्स तक ये हायर साइड के रेजिस्टेंस लाइन पे ही टेस्ट करते रहा और वहां से एक हमने फॉल देखा। अब इवेंचुअली ये ब्रेक कर चुका है और मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर कोई एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस या सपोर्ट लाइन पे एक पर्टिकुलर स्टॉक मल्टीपल टाइम हम देखते हैं कि मल्टीपल टाइम टेस्ट करता है तो वो इवेंचुअली लाइन वीक हो जाती है और वो प्रोबेबली ब्रेक कर देती है। तो यहाँ पर हमने देखा मल्टीपल टाइम, यहाँ पर हमने देखा कि इसे टेस्ट कर रहा था और इवेंचुअली ब्रेक कर चुका है। अगर ये नीचे आना होता है इस लेवल से पर्टिकुलरली तो इसे यहाँ तक नीचे तक आना पड़ता, बट इवेंचुअली नीचे तक नहीं आया और हमने देखा यहाँ से ही एक इसने रेंज बनाई और रेंज का ब्रेकआउट दे चुका है। ठीक है, तो मैंने आज आप लोगों को जितने भी पैटर्न्स बताए वो सारे एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के ऊपर बताए हैं। तो जाके स्टडी करिए, चार्ट्स पे एनालिसिस करिए, क्या जरूरत पड़ती है, ये शेयर काम कर रहा है, ठीक है, तो हमें क्या करना है, जो टॉप्स है उनको मिलाना है, जो बॉटम्स है हमें उनको मिलाना है। हमें एक रेंज पता चल जाएगी कुछ इस तरीके की कि इवेंचुअली यहाँ से जो होता है आप देख सकते हैं ये ट्रायंगल होता है, ये ट्रायंगल को अगर मैं उल्टा कर दूं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का बनता है। ठीक है, तो ये एक तरीके का हम मान के चल सकते हैं कि राइट साइड का ट्रायंगल। अब यहाँ पर देखिए कल वाली कैंडल ने एक ब्रेकआउट दिया था, ह्यूज कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था, एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था। उसके बाद भी हमने देखा कि आज के दिन अगली कैंडल उसके ऊपर सस्टेन कर गई, नीचे जा गई, इस रेंज के अंदर दोबारा आई, बट उसके इवेंचुअली हमने क्या देखा कि इसके ऊपर जाके ब्रेक करने में, क्लोजिंग करने में ये कामयाब रहे। सो 1390, 1391 हम मान के चल सकते हैं कि एक प्रोबेबली रेजिस्टेंस होगा, इसको ब्रेक करेगा तो एक बहुत बढ़िया लेवल आ सकता है। मैं कह सकता हूँ कि 30 14 20 तक के लेवल्स भी हम इन द intraday पे भी कल देख सकते हैं या फिर 2 दिन के अंदर देख सकते हैं। सो, सारी आप लोगों को STOCKS की एनालिसिस बता दी है, अगर आप लोगों को समझ में आया, अगर आप लोगों को ये इंपॉर्टेंस लग रहा है जो मैंने आप लोगों को चार्ट स्ट्रक्चर बताया है, सो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि हमारी एनालिसिस कैसी लग रही है और लाइक बटन जरूर दबाइएगा गाइस। मैं देखता हूँ कि 2000 लोग देख लेते हैं, 2000 पीपल देखते हैं, बट उसमें से सिर्फ 10% पीपल ही मैं देखता हूँ लाइक करते हैं। तो आप प्लीज़ एक लाइक बटन ज़रूर दबा दीजिएगा अगर आप वीडियो देख रहे हैं, तो मैं आप लोगों के लिए और इंटरेस्टिंग चीज़ें लेकर आऊँगा और आप लोगों का ही बेनिफिट होगा। आते हैं Nifty के चार्ट पे। तो Nifty के चार्ट पे मुझे क्या लग रहा है और कल की एक्सपायरी किस तरीके से हो सकती है, मैं वो आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए गाइस, दोस्तों आप देखिए मैंने आप लोगों को क्या बताया, या अब यहाँ पर देखिएगा दोस्त, यहाँ पर जो मैंने आप लोगों को बताया था कि कल एक इवेंचुअली ब्रेकआउट देखने को मिला था पांच ट्रेडिंग सेशन की रेंज का इस लेवल पे, और मैंने बोला था कि एक बाइंग आ जाएगी। इस लेवल से हल्का सा ऊपर गया, उसके बाद हमने देखा एक इनडिसाइसिव कैंडल बनाई है। इनडिसाइसिव कैंडल बनाई है, इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये बात है कि ये दोबारा रेंज के अंदर आ गया, ये दोबारा रेंज के अंदर आ चुका है, ठीक है। मैंने आप लोगों को बोला था क्लोजिंग बेसिस पे ग्यारह हजार इलेवन थाउजेंड वन एट्टी का stop loss लगा के रखेगा, इसने क्लोजिंग दिया इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड पे, तो stop loss से तो हम लोग बच चुके हैं। बट अगर कल ये इलेवन थाउजेंड वन एट्टी के नीचे stop loss दे देती है तो जो मैंने ऑप्शन स्ट्रैटेजीज बना रखी है वो मेरी फेल हो जाएंगी और मुझे लॉस बुक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इवेंचुअली आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक रेंज के अंदर आ चुकी है। अब अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो गाइस कल जो प्रोबेबली है यूएस का, अगर मैं आप लोगों को बताता हूँ तो यूएस पे हम लोग मान के चल सकते हैं कि फेड की पॉलिसी है और उसका फिर रिव्यू भी होना है पॉलिसी का, मीटिंग का भी। तो अगर हमने देखा था कंज्यूमर कॉन्फिडेंस जो इंडेक्स था वो कम आया था, कम नहीं आया था, मान के चल सकते थे स्टेबल था बिल्कुल जैसी उम्मीद थी उसके आसपास ही था। तो कोई आज उसकी वजह से हम लोगों ने थोड़ी एक फॉल देखी, क्योंकि हमने देखा था यूएस पे थोड़ी सी फॉल थी, उसके मुकाबले शायद आज मार्केट पे फॉल आई होगी या फिर एक प्रॉफिट बुकिंग आई होगी। बट अगर कल ये दोबारा इस रेंज के ऊपर निकलने की कोशिश करती है, जो कि लेवल आता है twelve eleven thousand three twelve two thirty का या फिर इलेवन थाउजेंड टू फोर्टी का, तो शायद हम लोग एक बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। बट मैं आप लोगों को बता देता हूँ यहाँ पे ये जो लेवल है इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड का, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर कल ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो हम मान के चल सकते हैं कि इसके बाद जो ये हाई है ये शायद ही शायद हम मान के चले कि इस अगले महीने तक ब्रेक होगा, अगले महीने के एक वीक के अंदर अंदर ब्रेक होगा, ठीक है। ये लेवल ब्रेक होना इंपॉर्टेंट नहीं, ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो गाइस हम लोग एक पैनिक सेलिंग देख सकते हैं, बट ये लेवल ब्रेक नहीं होना चाहिए। मैं कहता हूँ ये दोबारा रेंज के अंदर चले जाए, ठीक है, जाना है तो दोबारा रेंज के अंदर चले जाए, एक हफ्ता ट्रेड कर लीजिए, बस ये नीचे का लेवल ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। कल अगर ये दोबारा क्रॉस करने की कोशिश करता है तो हम एक बार दोबारा बाइंग बना सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ 11,380 और उसके बाद हायर साइड्स के। बट अभी के लिए, कल के लिए हमें वॉच करना है कि क्या ये किस साइड मोमेंटम देता है, उसी साइड हम लोग ट्रेड करेंगे। अभी ना सेलिंग है ना बाइंग है। परफेक्ट एंट्री आप लोगों को टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दी जाएगी। Bank Nifty की बात करता हूं मैं तो Bank Nifty पे भी कुछ सिमिलर है। Bank Nifty ने जो आज की कैंडल बनाई है वो बिल्कुल इनडिसाइसिव कैंडल है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल इनडिसाइसिव कैंडल बना रखी है। तो यानी कि हम लोग अगर बताएं आप लोगों को तो इस लेवल पे जो सपोर्ट था, सपोर्ट से यहाँ पर उसने अपमूव स्टार्ट करी, अपमूव स्टार्ट करने के बाद एग्जैक्ट जो प्रीवियस क्लोज था उसके आस उसी पे ही क्लोजिंग दी है, तो बीस तीस रुपये ऊपर या नीचे दी है। तो आप लोग देख सकते हैं अगर कल इसी लेवल से दोबारा बाइंग आती है, अगर मैं आप लोगों को बताऊं कल अगर ये twenty two thousand one thirty के ऊपर निकलना शुरू करता है तो एक अच्छी खासी बाइंग आ सकती है दोबारा, और मुझे लगता है कि ये शायद दोबारा एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी दे सकता है। ठीक है, ये टारगेट होंगे प्रोबेबली जो मुझे लगता है ये टारगेट हो सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि कल एक अच्छी खासी बाइंग ही आए मार्केट के अंदर, सेलिंग ना आए। ये नहीं कि मेरे STOCKS बुल मैंने आप लोगों को बाय के लिए दे रखे हैं तो बाइंग आए, बट इवेंचुअली अब इसको ऊपर ही जाना है Nifty को। मुझको नहीं लगता कि Nifty इवेंचुअली अब नीचे ब्रेक करेगा। बट अगर मैं बताऊं तो गाइस Nifty का पीई बहुत ज़्यादा हो चुका है, और अगर मैं बताऊं तो वो इम्पोर्टेंट है देखना। तो पीई अराउंड 29-30 के आसपास है, तो वो बहुत ज़्यादा हाई है, बहुत सालों के बाद हमने वो लेवल देखने को मिला है। तो हमें थोड़ा सा रिस्क की ट्रेड, थोड़ा सा हमें रिस्क को मैनेज करके चलना है, ज़्यादा हैवी क्वांटिटीज बाय नहीं करनी है। हमें ट्रेड करना है बट हैवी क्वांटिटीज पे नहीं, लॉस मिले, stop loss हिट हो तो निकलो, उसको अपनी पोजीशन पे लेकर मत चले जाना कि होल्डिंग कर लेता हूं मैं, इवेंचुअली टारगेट तो मेरा आ जाएगा, या हर पूरे टाइम थोड़ी ना नीचे गिरेगा। Stop loss हिट हो तो निकलो, ये नहीं कि आपको लॉस दिख रहा है intraday पे तो आपने उसे होल्डिंग में डाल लिया और फिर आप उसे महीने भर होल्ड कर रहे हो, ये गलती नहीं करनी है। Stop loss हिट होके निकल जाना है, तो ये इवेंचुअली आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, सो गाइस एक मैं इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को और बता देता हूँ, मैं आप अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप लोग नहीं करते हैं तो आप जाके फॉलो कर सकते हैं। मैं एक प्लानिंग बना रहा हूँ, एक प्लान कर रहा हूँ कि मैं इंस्टाग्राम मेंबर्स के लिए एक वेबिनार लेकर आऊँ, और वेबिनार पे हम लोग एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, और वो टॉपिक क्या होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो वो मैं सारा कुछ अपडेट करूंगा, वो अपने इंस्टाग्राम पे करूंगा। अगर आप इंस्टाग्राम पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। मेरे इंस्टाग्राम का नाम भी फर्स्ट अंडरस्कोर इन्वेस्टमेंट है, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। सारी नॉलेज आप लोगों को वहाँ पर एट द एंड प्रोवाइड हो जाएगी। और हम लोग डेली क्विज भी करते हैं technical analysis के ऊपर, जहाँ पर आप लोगों को डेफिनेटली कुछ ना कुछ फायदा जरूर मिलेगा। सो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना मत भूलिएगा गाइस, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी पसंद आई है। और एक बंदे ने मुझे कमेंट में बताया था कि आप बार बार गाइस बोलते हैं, वो मत करिएगा, पर मैं कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो में, तो हल्के हल्के मेरी वो आदत भी छूट जाएगी, तो चिंता मत करिएगा। हम लोग कल मिलते हैं अगली वीडियो पे। तो मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ, मिलता हूँ आपसे कल।